हेलो बच्चों, मैं शिक्षा SuccessCDs Education से आज हम कक्षा 10वीं हिंदी के लेखन कौशल से संबंधित एक महत्वपूर्ण विषय लेकर आए हैं। आज हम चर्चा करेंगे कहानी लेखन अथवा लघु कथा लेखन पर, जो आपके परीक्षा में लेखन कौशल के खंड ई में पूछे जाने वाला प्रश्न है। इस वीडियो के माध्यम से हम आशा करते हैं कि कहानी लेखन अथवा लघु कथा लेखन के संबंध में आपकी जितनी भी परेशानियां हैं, जितनी भी समस्याएं हैं, वे सभी हल हो जाएंगी। तो ज़्यादा समय व्यर्थ न गवाते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको कहानी किसे कहते हैं ये पता होना चाहिए। तो कहानी की जो परिभाषा है वो है जीवन की किसी एक घटना के रोचक वर्णन को कहानी कहते हैं। कहने का तात्पर्य है कि आपके जीवन में जो भी कोई एक ऐसी घटना घटती है जो बहुत ज़्यादा रोचक लगती है, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगती है, उसे जो है कहानी कहते हैं। यानी जिस बात को सुनते हुए या सुनाते हुए आपको बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट होती है, उसे जो है कहानी कहा जा सकता है। अपने प्रश्न पत्र के आधार पर इस प्रश्न के लिए आपको कुछ बातों का ज्ञान होना चाहिए। जैसे कहानी लेखन कक्षा 10वीं के लेखन कौशल के भाग ई में पूछे जाने वाला प्रश्न है, जिसे अब जो है लघु कथा लेखन के नाम से पूछा जाता है। ये जो प्रश्न है वो 5 अंकों के लिए पूछा जाता है और इस प्रश्न में आपको विकल्प दिए जाते हैं, यानी इस प्रश्न में आपको चॉइसेस दी जाती है और आपको अपने चॉइस के अनुसार जो आपको सही लगता है, जिसमें आपको लगता है कि आप अच्छे से कहानी लिख सकते हैं, उसे जो है आपको चूज करने के लिए कहा जाता है। और इस प्रश्न में जो है शब्दों की सीमा आती है, यानी इस प्रश्न में आपको 100 से 120 शब्दों के अंदर अपनी कहानी को लिखकर समाप्त करना होता है। अब बात करते हैं नई शिक्षा पद्धति के अनुसार कहानी लेखन की। यानी अब जो है नई शिक्षा पद्धति के अनुसार जो कहानी लेखन है उसमें कुछ बातों को और ऐड कर दिया गया है। आपको कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है उस पर चर्चा करते हैं। पहला है कहानी से संबंधित अधिक से अधिक मुद्दे देकर, यानी आपको प्रश्न पत्र में कहानी से संबंधित जो है अधिक से अधिक जो है कुछ मुद्दे दिए जाते हैं जिसके आधार पर आपको कहानी लिखनी होती है।
दूसरी बात है कहानी से संबंधित कुछ मुख्य मुद्दे देकर, और हो सकता है कि आपको अधिक मुद्दे ना देकर केवल कुछ मुख्य मुद्दे ही दिए जाएं जिनका अंदाज़ा लगाकर जो है आपको अपने शब्दों में कोई कहानी लिखनी हो। और तीसरी है कहानी की शुरुआत की कुछ पंक्तियां देकर, और हो सकता है कि आपको प्रश्न पत्र में प्रश्न में जो है कहानी की शुरू की कुछ पंक्तियां दी गई हो जिसके आधार पर आपको पूरी कहानी लिखनी हो। कहानी की अंतिम पंक्तियां देकर, और ऐसा भी हो सकता है कि आपको कहानी की अंतिम पंक्तियां दी गई हो और आपको उसको पूरा करने के लिए उससे पहली पंक्तियां खुद ही गैस करनी हो या फिर उससे संबंधित कुछ पहले ही लिख लेना हो और अंतिम पंक्तियां जो है आपको उन्हीं पंक्तियों को जोड़ना हो। इस तरह से आपको जो है कहानी दी जा सकती है, यानी प्रश्न में जो है आपको इस चारों में से कुछ भी दिया जा सकता है जिसको पूरा करके आपको 100 से 120 शब्दों में अपनी कहानी को पूरा करना है। अब बात करते हैं कहानी लेखन के प्रकारों की। आकार की दृष्टि से ये कहानियाँ दोनों तरह की हैं। कुछ कहानियाँ लंबी, जबकि कुछ अन्य कहानियाँ छोटी। आधुनिक कहानी मूलतः छोटी होती है। यहाँ पर कहानियाँ जो है वो दो तरह की होती है, यानी कुछ कहानियाँ बहुत ज़्यादा लंबी होती है जबकि कुछ कहानियाँ जो है छोटी होती है। लेकिन जो आधुनिक कहानियाँ हैं, यानी जो आजकल की जो कहानियाँ हैं वो मूलतः जो है वो छोटी ही होती है। इन्हीं आधुनिक कहानियों को ध्यान में रखते हुए आपके प्रश्न पत्र में कहानी लेखन को अब जो है लघु कथा लेखन के नाम से कहा जाता है। और आपको जो है शब्दों की जो संख्या दी गई है 100 से 120 के बीच में कहानी पूरा करने के लिए, वो भी इसी कारण से दी जाती है। अब बात करते हैं कि जब आपको कहानी लिखनी है तो आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहली जो बात है वो है दी गई रूपरेखा अथवा संकेतों के आधार पर ही कहानी का विस्तार करना चाहिए। यहाँ पर आपको सबसे पहले ध्यान रखना है कि आपको प्रश्न पत्र में ही या तो आपको रूपरेखा दी जाएगी या कुछ संकेत दिए जाएंगे, आपको उन्हीं को आधार बनाकर जो है कहानी लिखनी है। दूसरी जो बात है वो है कहानी में विभिन्न घटनाओं और प्रसंगों को संतुलित विस्तार देना चाहिए। किसी प्रसंग को ना बहुत अधिक संक्षिप्त लिखना चाहिए, ना अनावश्यक रूप से बहुत अधिक बढ़ाना चाहिए। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि आपको जो संकेत दिए जाते हैं, जो घटनाएं और प्रसंग है, उनमें जो है आपको संतुलित विस्तार रखना है। यानी जो भी आप लिखेंगे उसको किसी बात को ना तो बहुत ज़्यादा अधिक खींचकर लंबा ले जाना है और ना ही किसी बात को तुरंत ख़त्म कर देना है। यानी आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि आप एक संतुलित तरीके से जो है अपनी कहानी को लिख सकें।
तीसरी बात आपने ध्यान रखनी है कि आकर्षक होना चाहिए ताकि कहानी पढ़ने वाले का मन उसे पढ़ने में लगा रहे। आपने बहुत अधिक ध्यान ये रखना है कि जब आप कहानी की शुरुआत करते हैं तो आपको इस तरह की भाषा, इस तरह की शैली का प्रयोग करना है कि जो पढ़ने वाला है आपकी कहानी वो ज़्यादा इंटरेस्टिंग रूप से पढ़ सके, यानी उसको इतना इंटरेस्ट पैदा हो जाए कि वो आपकी पूरी कहानी पढ़े। ऐसा ना हो कि आपने कहानी इतनी बुरी लिखी हो कि वो आपकी कहानी पूरी पढ़ने से पहले ही जो है छोड़ दे और आपकी पूरी कहानी भी ना पढ़े। कहानी की भाषा सरल, स्वाभाविक तथा प्रभावशाली होनी चाहिए। उसमें बहुत अधिक कठिन शब्द तथा लंबे वाक्य नहीं होने चाहिए। आपको ये भी बात ध्यान रखनी है कि आप बहुत ज़्यादा कठिन शब्दों का प्रयोग ना करें। आपकी जो भाषा है वो बहुत ज़्यादा सरल हो, स्वाभाविक हो, लेकिन प्रभावशाली होनी चाहिए। और आपको जो है बहुत ज़्यादा लंबे लंबे वाक्य भी नहीं लिखने हैं, कभी नहीं लिखने हैं, क्योंकि लंबे वाक्य जब आप लिखते हैं तो पढ़ने वाले का जो इंटरेस्ट है वो टूट जाता है। आपको छोटे छोटे वाक्य बनाकर लिखने हैं ताकि इंटरेस्ट बना रहे। कहानी को उपयुक्त एवं आकर्षक शीर्षक देना चाहिए। आपका जो शीर्षक होना चाहिए वो भी बहुत ज़्यादा आकर्षक होना चाहिए और कहानी से मिलता जुलता ही होना चाहिए, क्योंकि जो शीर्षक होता है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। कहानी को प्रभावशाली और रोचक बनाने के लिए मुहावरों और लोकोक्तियों का प्रयोग भी किया जा सकता है। अब जब आप कहानी लिखते हैं तो उसमें आप कहानी लिखते हुए मुहावरे या लोकोक्ति का प्रयोग भी कर सकते हैं, क्योंकि जो कहानियाँ होती हैं उनमें अगर मुहावरे और लोकोक्तियाँ आप लिखते हैं तो वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाती है, वो बहुत ज़्यादा रोचक हो जाती है और उसका जो प्रभाव है वो पढ़ने वाले पर बहुत ज़्यादा अधिक पड़ता है। तो ध्यान रखें कि जब भी आप कहानी लिखते हैं उसमें कोई ना कोई मुहावरा आप ज़रूर लिखें। कहानी हमेशा भूतकाल में ही लिखी जानी चाहिए। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जब भी आप कहानी लिखते हैं तो वो भूतकाल यानी पास्ट में ही लिखी जाती है, तभी जो है कहानी कहानी कही जाती है। यानी उसको जो है आप इस तरह से बताएं कि जैसे वो पास्ट में चल रही हो, क्योंकि प्रेजेंट और फ्यूचर में आप कहानी नहीं लिख सकते हैं। आपको जो वाक्य बनाने हैं, जो आप वाक्य लिखते हैं वो हमेशा से पास्ट में यानी था, थी, रहे थे, रही थी, इस तरह के वाक्य होने चाहिए जो हमेशा भूतकाल और पास्ट में ही होते हैं, तभी आपकी कहानी अच्छी और रोचक होगी। कहानी का अंत सहज ढंग से होना चाहिए। ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जब आप कहानी का अंत करते हैं, जब कहानी की एंडिंग होती है तो उसका जो एंडिंग है वो बहुत ज़्यादा सहज ढंग से होनी चाहिए। यानी ऐसा नहीं लगना चाहिए कि आपने हड़बड़ी में जो है कहानी ख़त्म कर दी, कहानी ख़त्म कर दी या जो कहानी है वो अधूरी रह गई। इस तरह से लास्ट में सस्पेंस नहीं होना चाहिए। कहानी आराम से पूरे अंत सहज के साथ ख़त्म होनी चाहिए।
अंत में कहानी से मिलने वाली सीख स्पष्ट व संक्षिप्त होनी चाहिए। अब जब आप कहानी लिखते हैं तो उससे कोई ना कोई सीख जो है वो ज़रूर मिलनी चाहिए और जब आप उस सीख को कहानी के अंत में लिखें तो वो बिल्कुल स्पष्ट होनी चाहिए। उसमें ऐसा नहीं लगना चाहिए कि कुछ हड़बड़ी है, कुछ गलत है। आपको जो है बहुत ज़्यादा संक्षिप्त रूप में उसे लिखना है, यानी बहुत ज़्यादा लंबी सीख नहीं लिखनी है। आपने कम शब्दों का प्रयोग करना है लेकिन अधिक अर्थ बताने वाले शब्दों का प्रयोग करना है। अब हम आपके प्रश्न पत्र के अनुसार जो है कुछ कहानियों के उदाहरण दे रहे हैं ताकि उनसे आप कुछ संकेत ले सकें, इनसे आपको अपने प्रश्न पत्र को हल करने में कुछ सहायता। उदाहरण देखिए, पहले उदाहरण के कुछ संकेत इस तरह से हैं, जैसे दो भाई घर में अकेले, फाइल में आतंकियों की जानकारी, आतंकियों का घर में घुसना, फाइल ढूंढना, कमरे में बंद आतंकी गिरफ्तार। अब ये आपको कहानी के कुछ संकेत दिए गए हैं, यानी इन्हीं संकेतों के आधार पर जो है आपको कहानी का शीर्षक भी लिखना है, उसकी जो कहानी है वो 100 से 120 शब्दों में समाप्त करनी है और अंत में जो है इसकी एक सीख भी लिखनी है। तो आप किस तरह से जो है इसकी कहानी लिखेंगे, आइए देखते हैं। इसका जो शीर्षक है वो हमने दिया है चतुर अर्जुन। अब आपने कहानी किस तरह से लिखनी है, जैसे एक दिन अर्जुन और उसका छोटा भाई करण दोनों घर में अकेले थे। उनके पिताजी एक पुलिस अधिकारी थे। वे एक लाल रंग की फाइल घर लाए थे। उसमें सभी कुख्यात आतंकियों के बारे में जानकारी थी। अर्जुन जानता था कि पापा ने वह फाइल एक अलमारी में सुरक्षित रखी हुई है। अर्जुन और करण खेल रहे थे कि तभी दो आतंकी उनके घर में घुस आए और बोले, लाल फाइल कहाँ है? अर्जुन बड़ा चालाक था। वह बोला, शयन कक्ष की अलमारी के ऊपर रखी गई है, मैं वहां तक नहीं पहुंच सकता। दोनों आतंकी लाल फाइल को हासिल करने के लिए उस कमरे में गए। जब वे अलमारी में फाइल ढूंढ रहे थे तब अर्जुन ने धीरे से उस कमरे का दरवाजा बाहर से बंद कर दिया और पिताजी को भी फोन कर दिया। जल्दी ही उनके पिताजी पुलिस लेकर वहां पहुंच गए। दोनों आतंकियों को गिरफ्तार कर लिया गया। इस प्रकार अर्जुन ने अपनी चतुराई से दोनों आतंकियों को पकड़वा दिया। सभी ने उसकी खूब सराहना की। देखिए, हमने सभी संकेतों को जो है ध्यान में रखकर इस कहानी को पूरा किया और जो कहानी की शुरुआत है, अंत है, वो बिल्कुल सहज ढंग से हुई है। कोई भी वाक्य हमने हड़बड़ाहट में पूरा नहीं किया है। सभी वाक्य जो हैं वो छोटे-छोटे वाक्यों में पूरे किए हैं और कोई भी वाक्य बहुत ज़्यादा लंबा नहीं खींचा है। तो ये कहानी पूरी करने के बाद आप किस तरह से इसकी सीख लिखेंगे, इसकी जो सीख है वो हमने लिखी है, सूझबूझ से किसी भी मुसीबत से निपटा जा सकता है।
तो चलिए दूसरा उदाहरण देखते हैं। दूसरे उदाहरण के जो संकेत हैं वो इस तरह से हैं। बारिश का अभाव, एक भेड़िया, चरागाह में भेड़ों का झुंड, सारा पानी भी पी जाना, भेड़ें वहां से भाग गई। अब इन संकेतों को ध्यान में रखकर जो है आपको शीर्षक, कहानी और सीख सभी को लिखना है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमने शीर्षक दिया है भेड़िए की योजना और कहानी इस प्रकार से है कि एक बार पूरे देश में सूखा पड़ गया। बारिश के अभाव में सभी नदी नाले सूख गए। कहीं पर भी अन्न का एक दाना नहीं उपजा। बहुत से जानवर भूख और प्यास से मर गए। पास ही के जंगल में एक भेड़िया रहता था। उस दिन वह अत्यंत भूखा था। भोजन न मिलने की वजह से वह बहुत दुबला हो गया था। एक दिन उसने जंगल के पास स्थित चरागाह में भेड़ों का झुंड देखा। चरवाहा उस समय वहां पर नहीं था। वह अपनी भेड़ों के लिए पीने के पानी की बाल्टियां भी छोड़कर गया था। भेड़ों को देखकर भेड़िया खुश हो गया और सोचने लगा, मैं इन सब भेड़ों को मारकर खा जाऊंगा और सारा पानी भी पी जाऊंगा। फिर वह उनसे बोला, दोस्तों, मैं अत्यधिक बीमार हूँ और चलने फिरने में असमर्थ हूँ। क्या तुम में से कोई मुझे पीने के लिए थोड़ा पानी दे सकता है? उसे देखकर भेड़ें सतर्क हो गई। तब उसमें से एक भेड़ बोली, क्या तुम हमें बेवकूफ समझते हो? हम तुम्हारे पास तुम्हारा भोजन बनने के लिए हरगिज नहीं आएंगे। इतना कहकर भेड़ें वहां से भाग गई। इस प्रकार भेड़ों की सतर्कता के कारण भेड़िए की योजना असफल हो गई और बेचारा भेड़िया बस हाथ मलता ही रह गया। अब संकेतों को ध्यान में रखते हुए हमने शीर्षक और कहानी लिख दी है और इसकी सीख जो है हमने वो दी है, बुद्धि सबसे बड़ा धन है। यानी इस कहानी को ध्यान में रखते हुए हमने बुद्धि जो है वो सबसे बड़ा धन है, ये सीख जो है कहानी के माध्यम से दी है। हम आशा करते हैं कि इस वीडियो के द्वारा दी गई जानकारी और इन उदाहरणों को देखकर जो है आपको कुछ अपने प्रश्न पत्र में इस प्रश्न को हल करेंगे। धन्यवाद।